नमस्कार दोस्तों, तो आपका स्वागत है आपका अपने चैनल ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। सो, आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ इंडिया जीके के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और साथ में हम डिस्कस करेंगे उससे बनने वाले सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो आज का सेशन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। सो चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि हम आपके लिए इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहते हैं जो कि आपके हर एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहती है। आज का सेशन स्टार्ट करते हैं।
चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन की ओर। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, महायान बौद्ध धर्म में उपदेश देने के लिए किस भाषा को अपनाया गया था? Which language was adopted for preaching in Mahayana Buddhism? तो बताइए इसका आंसर क्या है। आपका ऑप्शन है पाली, प्राकृत, संस्कृत, ब्राह्मी। तो बताइए इसका आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, संस्कृत। ठीक है जी। आपसे बौद्ध धर्म से क्वेश्चन पूछा जाता है कि बौद्ध धर्म कौन सी बौद्ध संगति में विभक्त हो गया था। आपका आंसर होगा चौथी बौद्ध संगति। और ये कहां पर हुई थी? तो ये हुई थी जम्मू कश्मीर के कुंडलवन में। ठीक है जी। और इसके अध्यक्ष कौन थे? तो आपको याद रखना है इसके अध्यक्ष थे अश्वघोष और वसुमित्र। ठीक है जी। मेनली बौद्ध धर्म की चार बौद्ध संगतियां हुई थी, तो बताइए वे कौन कौन सी थी? तो इसमें थी आपकी पहली बौद्ध संगति जो कि राजगृह में हुई थी। ठीक है जी। दूसरी हुई थी वैशाली में, और तीसरी हुई थी पाटलिपुत्र में, और चौथी हुई थी कुंडलवन में। ठीक है जी। और बौद्ध धर्म की स्थापना किसने की थी बताइए? तो इसके संस्थापक थे गौतम बुद्ध। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में यूनानी राजदूत था, तो बताया इसका आंसर क्या है। आपके ऑप्शन है सेल्यूकस, हेनसांग, फाहियान, मैगस्थनीज। तो बताइए इसका आंसर क्या है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, मैगस्थनीज। ठीक है, तो मैगस्थनीज के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। तो मैगस्थनीज कौन था? तो ये सेल्यूकस का राजदूत था। आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि मैगस्थनीज ने कौन सी पुस्तक लिखी है, तो आपका आंसर होगा इंडिका। मैगस्थनीज ने इंडिका नामक पुस्तक लिखी है। ठीक है जी। यहां पे आपका ऑप्शन नंबर ए दिया है सेल्यूकस। तो सेल्यूकस कौन था बताइए? ये था सिकंदर का सेनापति। ठीक है जी। और सिकंदर कौन था जिसने भारत पर आक्रमण किया था? तो सिकंदर ने भारत पर आक्रमण कब किया था? तो आपका आंसर होगा 326 ईसा पूर्व। ठीक है जी। ऑप्शन नंबर बी दिया है आपको हेनसांग। तो हेनसांग से क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि हेनसांग किसके काल में भारत आया था?
तो ये आया था हर्षवर्धन के कार्यकाल में। ठीक है जी, कैसे याद रखना है इसको? यहां पे आपको दिया है ह, तो ह से होगा आपका हर्षवर्धन, आपको इसको इस तरह याद रखना है। और ऑप्शन नंबर सी है फाहियान। तो फाहियान किसके समय में आया था? तो ये आया था चंद्रगुप्त दो के समय। ठीक है जी, और चंद्रगुप्त द्वितीय को विक्रमादित्य भी कहा जाता है। ठीक है, तो आपको इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। मुगल बादशाह बहादुर शाह को अंग्रेजों द्वारा निर्वासित किया गया और भेजा गया। बताया इसका क्या आंसर होगा? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, रंगून में। ठीक है जी, तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। चार मीनार का निर्माण किसने करवाया? तो बताया इसका क्या आंसर होगा? तो आपको इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। एक है कुतुब मीनार और दूसरी है चार मीनार। तो कुतुब मीनार किसने बनाई थी? तो ये बनाई थी आपकी कुतुबुद्दीन ऐबक ने। ठीक है जी, क्वेश्चन इस तरह भी पूछा जाता है कि कुतुब मीनार का निर्माण किसने पूरा करवाया? तो आपका आंसर होगा इल्तुतमिश। ठीक है जी, तो बताया इसका क्या आंसर होगा? चार मीनार का निर्माण किसने करवाया? तो इसका राइट आंसर होगा option number B, Quli Qutub Shah. ठीक है जी, और चार मीनार कौन से स्टेट में लोकेटेड है? तो आपका आंसर होगा तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद में। ठीक है जी, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। The first national leader to attack the salt tax in Indian legislature was. भारतीय विधायिका में नमक कर पर आक्रमण करने वाले प्रथम राष्ट्रीय नेता थे। तो आपके ऑप्शन है जे के गोखले, महात्मा गांधी, दादा भाई नौरोजी, फिरोज शाह मेहता। तो बताइए इसका क्या आंसर होगा? तो इसका राइट आंसर होगा option number A, J K Gokhale. ठीक है जी, ऑप्शन नंबर सी दिया आपको दादा भाई नौरोजी, तो इन्हें ग्रैंड ओल्ड मैन के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है जी, अठारह सौ नवासी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा प्रकाशित प्रथम साप्ताहिक अखबार था। तो आपका ऑप्शन है Voice of India, Indian Opinion, Young India, India. तो बताइए इसका क्या आंसर है? सेशन अच्छा लग रहा है तो सेशन को लाइक, कमेंट एंड शेयर जरूर करें। जी हाँ, तो बताइए इसका क्या आंसर होगा? तो इसका राइट आंसर है option number A, Voice of India. ठीक है जी, ऑप्शन नंबर बी दिया आपको इंडियन ओपिनियन। तो ये किसने चलाया था? तो ये चलाया था आपका महात्मा गांधी ने। किसने चलाया था? महात्मा गांधी ने। और कब चलाया था? तो ये चलाया था 1904 में। ठीक है जी, ऑप्शन नंबर सी आपका यंग इंडिया, तो ये भी महात्मा गांधी ने चलाया था। और कब लॉन्च किया गया था बताइए? तो यंग इंडिया चलाया गया था 1919 से 1931 तक। और ये किस भाषा का अखबार था? तो ये था अंग्रेजी भाषा का अखबार। ठीक है जी, और हरिजन पत्रिका किसने चलाई बताइए? तो यह भी महात्मा गांधी ने चलाई थी। The Supreme Court originally consisted of how many other जजेस beside the chief justice? सर्वोच्च न्यायालय मुख्य न्यायाधीश के अतिरिक्त कितने अन्य न्यायाधीशों से बना है? तो बताइए इसका क्या आंसर होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी सात। ठीक है जी। और वर्तमान में भारत के चीफ जस्टिस कौन है? तो आपका आंसर होगा यू यू ललित। कौन है? यू यू ललित। ठीक है जी। और सर्वोच्च न्यायालय किस आर्टिकल में दिया गया है? तो यह दिया गया आपका 124 आर्टिकल में। कौन से? 124 अनुच्छेद में। ठीक है। भारत में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई? तो इसकी स्थापना हुई थी 28 जनवरी 1950 में। कब हुई? 28 जनवरी 1950 में। ठीक है जी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसद का अवर सदन कौन सा है? Which is the lower house of parliament? तो पता है इसका क्या आंसर होगा? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी लोकसभा। ठीक है जी। और लोकसभा कौन से अनुच्छेद में दी गई है? तो ये दी गई है अनुच्छेद 81 में। ठीक है। और राज्यसभा कौन से अनुच्छेद में है? तो ये है आपकी 79 में और 80 में आपकी पार्लियामेंट यानी संसद। ठीक है जी। तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में मूलतः कितनी अनुसूचियां हैं? तो बताइए इसका क्या आंसर होगा? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए आठ अनुसूचियां। ठीक है जी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। भारतीय यूनिट ट्रस्ट का मुख्यालय कहां स्थित है? तो आपका ऑप्शन है मुंबई, न्यू दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई। तो बताइए इसका क्या आंसर होगा? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए मुंबई। ठीक है जी। तो अब आते हैं आपके इकोनॉमी के कुछ क्वेश्चन। तुम्हारा पहला क्वेश्चन है, closed economy means an economy having. बंद अर्थव्यवस्था का अर्थ एक अर्थव्यवस्था है जिसमें होता है। तो आपके ऑप्शन है केवल निर्यात यानी जहां वस्तु को केवल दूसरे देशों को सप्लाई किया जाता है, आयात, कोई निर्यात अथवा आयात नहीं यानी जिस देश में किसी भी वस्तु को दूसरे देश से खरीदा ना बेचा जाता है, धन की नियंत्रित आपूर्ति। तो बताइए इसका क्या आंसर है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, कोई निर्यात अथवा आयात नहीं। ठीक है जी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा गुजरती है। तो बताइए इसका क्या आंसर है?
The international date line passes through the, तो आपके ऑप्शन है Bass Strait, Bering Strait, Cook Strait, Horn Strait. तो बताइए जिसका क्या आंसर होगा? तो इसका राइट आंसर होगा option number B Bering Strait. ठीक है जी, तो पढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। वायु में वास्तविक जल वाष्प की मात्रा कहलाती है। तो आपके ऑप्शन है निरपेक्ष आर्द्रता, औसांक, आपेक्षिक आर्द्रता, संघनन बिंदु। तो बताया इसका क्या आंसर है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए निरपेक्ष आर्द्रता, एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी। ठीक है जी। और वायुमंडल में आर्द्रता को किस उपकरण से मापा जाता है बताइए? तो इसको मापा जाता है हाइग्रोमीटर से। किससे? हाइग्रोमीटर से। ठीक है जी। तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which is the largest island, सबसे बड़ा द्वीप समूह कौन सा है? तो आपका ऑप्शन है Cuba, Great Britain, Greenland, Sri Lanka. तो बताएं इसका क्या आंसर है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी ग्रीनलैंड। कौन सा? ग्रीनलैंड। ठीक है जी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है हुसैन सागर झील स्थित है। तो बताया इसका क्या आंसर होगा? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी हैदराबाद। ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी पर है? आपका ऑप्शन है कावेरी, स्वर्णरेखा, इंद्रावती, इनमें से कोई नहीं। तो बताइए जी इसका क्या आंसर है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए कावेरी। ठीक है जी। तो अब आता है आपका इंग्लिश का सेक्शन। तो आपको बताना है कि इसमें करेक्टली स्पेल्ड वर्ड कौन सा है। तो बताइए हजार्डस को कैसे लिखते हैं? तो आप इनको देख ले। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हैजार्डस। ठीक है जी। अब आपसे एक इडियम पूछा गया है, meaning of the idiom in double quick time is. तो बताया इसका क्या आंसर है? आपके ऑप्शन है steadily, very quickly, gradually, much time. तो इसका राइट आंसर होगा option number B very quickly, यानी बहुत तेजी से। ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रेरोगेटिव का सिनोनिम क्या है? तो बताया इसका सिनोनिम क्या है? प्रेरोगेटिव। बताइए इसका राइट आंसर होगा option number A privilege. Okay.
तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो क्वेश्चन है आपका you must dispense dash his service. तो बताया इसका क्या आंसर होगा? इसका राइट आंसर है option number C with. You must dispense with his service. ठीक है जी, तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। पावक का संधि विच्छेद है। पावक का संधि विच्छेद कैसे करेंगे? पा प्लस अक, पे प्लस अक, पे प्लस अक, पौ प्लस अक। तो बताइए जिसका संधि विच्छेद कैसे होगा, बताइए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी पौ प्लस अक। ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, काम पुरुष में समास है। तो आपके ऑप्शन है द्वंद्व समास, अव्ययीभाव समास, बहुव्रीहि समास, तत्पुरुष समास। तो इसका आंसर आपने कमेंट बॉक्स में बताना है कि काम पुरुष में कौन सा समास है। ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, रेशमी में प्रत्यय है। तो प्रत्यय क्या होते हैं? जो किसी शब्द के अंत में लगकर उसका अर्थ बदल देते हैं। तो बताइए इसका क्या आंसर है? रे, रेश, मी, ई। तो बताइए इसका क्या आंसर है, बताइए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी ई। ठीक है जी, आप इसको इजीली फाइंड कर सकते हैं। आपको सबसे पहले किसी भी शब्द में यह देखना है उसमें मूल शब्द क्या है। तो इसमें मूल शब्द है रेशम, इसमें प्रत्यय लगा है ई, इसका राइट आंसर होगा ई। ठीक है जी। दोस्तों हमारे आज के most important question, I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। सो वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर करना न भूले। और अभी तक अगर आप हमारे टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो हमारे ग्रुप को ज्वाइन कर ले। वहां पर हर रोज आपकी प्रैक्टिस के लिए क्विज चलाए जाते हैं जो कि आपकी प्रिपरेशन के लिए काफी बेनिफिशियल रहते हैं। तो हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर ले। आज के लिए दोस्तों इतना ही। जय हिंद, जय भारत।